नमस्कार दोस्तों, आपसे the victory ADDA पर स्वागत है। कैसे हो मेरे भाई आप सभी? आप सभी को पता चल गया होगा कि CISF पे जो एक्यूरेसी है वो समझ में नहीं आ रही है कि यार कुछ मिस्टेक क्या माफ़ की जा रही है कि नहीं माफ़ की जा रही है, क्योंकि जो मेरे पास अभी पेपर आया हुआ है उसमें तो ऐसा कहीं पर भी नहीं है कि मिस्टेक को माफ़ किया जा रहा है। जैसा कि मैंने बीएसएफ में आप सभी को बताया था कि मिस्टेक वहाँ माफ़ करने के बाद उसको डिटेक्ट करते हैं, पूरा जो उनका इवॉल्यूएशन करने का था, जो मार्क इवॉल्यूएशन या जो typing test इवॉल्यूएशन करने का था, वो पूरा मैंने आप सभी को बीएसएफ में बताया था। मगर CISF का जो मेरे पास पेपर आया है उसमें ऐसा कहीं पर भी नहीं है, ठीक है। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सब कुछ आपको आसानी से आसान भाषा में सब कुछ समझाने की कोशिश करता हूं मैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम चलेंगे और देखेंगे कि पहले की हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक क्या होती है, पहले आप इसको समझ लो। उसके बाद हम टाइपिंग के इवॉल्यूशन के बारे में समझेंगे कि वहां पर एक्यूरेसी कैसे काउंट हो रही है और नंबर कैसे मिलेंगे, उस पर डिपेंड करेंगे। सबसे पहले हम हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक को यहाँ देख लेते हैं। तो हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक को अगर आप यहाँ पर देखेंगे मेरे भाई, तो आप सभी को नजर यहाँ पर आएगा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो nature of mistake, full mistake. Full mistake का मतलब क्या होता है, लिखा है for every omission of word of figure, यानी कि आपने कोई वर्ड या भी कोई फिगर है उसको मिस कर दिया तो वो आप सभी की फुल मिस्टेक है। जैसे कि मान लीजिए लिखना था, मैं एग्जांपल के तौर पर बता दूं, लिखना था Suraj is a good boy, ठीक है, ये एक पूरा पूरा सेंटेंस था, आपको ये लिखना था। मगर आपने क्या किया, ये गुड है इसी को अगर मिस कर दिया आपने, ठीक है, तो ये क्या हो गया आप सभी की एक फुल मिस्टेक हो गई, इसमें आपने एक वर्ड ही छोड़ दिया पूरा पूरा, तो ये क्या है आप सभी की एक फुल मिस्टेक है, ठीक है। पहली पॉइंट हो चुका। दूसरा पॉइंट लिखा हुआ है for every substitution of wrong word figure expect transposition of word, यानी कि आपने कोई इसकी जगह पे सब्स्टिट्यूट लगा दिया, ठीक है। जैसे यहाँ पर गुड था, अब गुड की जगह पे आपने क्या किया, कोई इसकी जगह पे कुछ और सब्स्टिट्यूट लगा दिया, तो मेरे भाई आप सभी का क्या हो जाएगा, ये ये भी आप सभी की एक मिस्टेक हो जाएगी, सब्स्टिट्यूट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा ना for every substitution of a wrong word of figure, यानी कि मान लीजिए आपको कुछ वहां पर लिखना था, जैसे गुड लिखना था आप सभी को, ठीक है, यहाँ पर अब गुड की जगह पे आपने कुछ और लगा दिया, जैसे गॉड लगा दिया, ठीक है, तो ये आप सभी की क्या हो गया, एक सब्स्टिट्यूट लगा दिया, फिर कुछ की जगह पे कुछ और लिख दिया, जो भी लिख दिया, तो वहां पर आप सभी का क्या हो जाएगा, ये एक फुल मिस्टेक में आएगा। उसके बाद थर्ड देखिए लिखा है for every addition of word figure not found in the passage. मान लीजिए आप सभी का एक सेंटेंस लिखा हुआ है, मैं आपको फुल मिस्टेक पूरी बता रहा हूँ, ठीक है मेरे भाई, आप सभी पूरा ध्यान से देखते रहो, पूरा ध्यान से देखो, आप सभी को पूरा समझ में आ जाएगा। उसके बाद मैं आप सभी को बहुत सारी चीजें बताऊंगा, इसीलिए मैंने लाइव बुला लिया आप सभी को, ठीक है, ताकि आप सभी को कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए चौथे नंबर पॉइंट बोल रहा है, तीसरे नंबर पॉइंट बोल रहा है for every addition of word of figure, यानी कि मान लीजिए अगर लिखा था, अगर मान लीजिए यहां पर लिखा था सूरज is a good boy, ठीक है। अगर आपके मान लीजिए ऐसा लिखा हुआ था, आपको ये टाइप करना था, मगर आपने क्या किया, लगा दिया the Suraj, the Suraj is a good boy, ठीक है मेरे भाई, गुड बॉय। तब आपने क्या किया, दा को एक्स्ट्रा लगा दिया। तो कोई भी अगर चीज अगर आप एडिशन में लगाते हो तो भी वो भी आपकी क्या होगी, फुल मिस्टेक में काउंट हो जाएगी, ठीक है। चौथे नंबर पॉइंट में अगर आप देखोगे लिखा है for every spelling error committed by way of repetition, यानी कि आप सभी की स्पेलिंग मिस्टेक हुई है और रिपीटेशन से हुई है, ठीक है। और एडिशन और ओमिशन, यानी कि कोई आपकी स्पेलिंग मिस्टेक हो रही है जहां पर आप कोई स्पेलिंग मिस्टेक बार बार, मतलब कि जो वर्ड उसके जो अक्षर है, लेटर है, वो बार बार गलत, गलत लिख दिया आपने, या फिर आपने क्या लिखा, कोई चीज जोड़ दिया। जैसे मान लीजिए गुड की स्पेलिंग होती है आप सभी की ये, ठीक है, आप ओ लगाना भूल गए, या फिर आपने क्या किया, गुड में गुड्स एस लगा दिया, गुड्स हो गया, या भी कोई अपने नया अक्षर उसमें जोड़ दिया। और substitution of a letter word, word spelling tied by, देखो देखिए यहाँ पे एग्जांपल भी दिया हुआ है। यहाँ पे एग्जांपल क्या दिया हुआ है, जैसे मान लीजिए कोई स्पेलिंग वर्ड है, अगर आपने उसको टाइप कर दिया स्पेलिंग, स्पेलिंग की स्पेलिंग देखो मेरे भाई, यहाँ पर क्या लिखा है, S E E P L I N G लिख दिया, या फिर S P L I N G लिख दिया, या फिर कुछ भी आपने मिस्टेक किया उसको, मतलब प्रॉपर जैसे लिखा है वैसा नहीं लिखा है, तो वो आपकी मिस्टेक में काउंट होगी, ठीक है। चौथे नंबर, पांचवें नंबर पॉइंट में लिखा हुआ है for repetition of word figure, यानी लिखा हुआ आई सेल, जैसे कि मान लीजिए आपने रिपीट कर दिया, यहाँ लिखा था आई सेल बी ग्रेटफुल और आपने दो बार लिख दिया सेल सेल, तो ये भी आप सभी की फुल मिस्टेक होगी। यानी कि अगर कोई चीज आप कम करते हो या कोई चीज जोड़ते हो तो दोनों ही आपकी फुल मिस्टेक में होगी, ठीक है। और छठवां नंबर पॉइंट में अगर आप बात करें तो फुल मिस्टेक यहाँ लिखा हुआ है, आप इस चीज को ध्यान से समझ लो, ये पीडीएफ मैं आप सभी को Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा, आप खुद पढ़ लेना। लिखा है इनकम्प्लीट वर्ड, इनकम्प्लीट वर्ड जैसे कि half type word will be treated as as mistake. जैसे कि मान लीजिए, मान लीजिए कोई स्पेलिंग है, जैसे मान लीजिए सूरज है, आप सूरज की स्पेलिंग आपने पूरी नहीं लिखी, आपने बस लिखा क्या, एस यू आर ए सुरा, ये लिख दिया, तो ये भी आप सभी की क्या हो जाएगी, एक फुल मिस्टेक में हो जाएगी। तो फुल मिस्टेक की आपने सारे पॉइंट देख लो, छह पॉइंट है, छह तरह की फुल मिस्टेक आप सभी को मैंने बता दी। अब हम चलते हैं हाफ मिस्टेक को देख लेते हैं, ठीक है, उसके बाद हम मेन पॉइंट पे भी चलेंगे। अब हाफ मिस्टेक में क्या है, हाफ मिस्टेक में अधिकतर स्पेसिंग वगैरह की प्रॉब्लम है। देखिए हाफ मिस्टेक में क्या लिखा है, सबसे पहले स्पेसिंग एरर, स्पेसिंग एरर है, मान लीजिए, मान लीजिए आपको लिखना था आई लव यू लिखना था, ठीक है, आई लव यू लिखना था। अब आपने क्या किया, आई और लव के बीच में स्पेस नहीं दिया, तो ये आपकी स्पेसिंग मिस्टेक क्या हो जाएगी। या मान लीजिए आपने लव लिखना था, और लव में एल ओ अलग लिख दिया, वी ई लिख, अलग लिख दिया, आपने एक स्पेस में डाल दिया, तो ये आप सभी की किसमें आ जाएगी, एक हाफ मिस्टेक में। यानी कि वर्ड तो आपका सही होगा, जो वर्ड आप टाइप कर रहे तो वो सही था, मगर उसके बीच में आपने स्पेस की गलती कर दी, तो ये आपकी हाफ मिस्टेक होगी। इस चीज को समझना, इस चीज को समझना मेरे भाई, क्योंकि आगे जो मैं बताने वाला हूं वो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। दूसरा देखेंगे तो लिखा हुआ है, दूसरा लिखा हुआ है आप सभी का रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, यानी कि मान लीजिए आपको जब स्टार्टिंग करते हैं तो पहला जो लेटर होता है वो कैपिटल होता है, आपने रॉन्ग कैपिटलाइजेशन कर दिया, जहां पर आप सभी को स्मॉल लिखना था वहां पर आपने कैपिटल कर दी, जहां पर कैपिटल लिखना था वहां पर स्मॉल लिख दिया, तो वो भी आप सभी की हाफ मिस्टेक में होगी। वहां पर जैसे मान लीजिए आपको सूरज लिखना है, ठीक है, सूरज लिखना है, अब सूरज का पहला लेटर जो है एस, ये कैपिटल है, मगर आपने लिख क्या दिया, स्मॉल लिख दिया, S U R A J, तो ये आप सभी के क्या है, हाफ मिस्टेक है। मगर ये चीज तो स्पेलिंग तो सही है, मगर कैपिटल और स्मॉल लेटर वाली प्रॉब्लम हो जाएगी, तो वो आप सभी किसमें आ जाएगी, हाफ मिस्टेक में। उसके बाद थर्ड नंबर पॉइंट में देखें तो पंचुएशन की गलती भी आप सभी की मानी जाएगी। जैसे जहां पर आप सभी को पंचुएशन लगाना है, जहां पर फुल स्टॉप लगाना है, कॉमा लगाना है, उससे आपकी आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद चौथे नंबर पॉइंट में देखें आप सभी तो लिखा है transposition error, where word are transported the words I hope typed as I hope I, यानी कि आप सभी के आगे पीछे भी अगर मान लीजिए लिख जाते हैं, जैसे लिखा हुआ था, लिखा हुआ जैसे आई लव यू और आप टाइप कर देते हो आई यू लव, ठीक है, आई यू लव, तो ये भी आप सभी के क्या है, एक मिस्टेक की तरह काउंट किया जाएगा, ठीक है। अगर आप सही तो टाइप किया आपने मगर बस आगे पीछे टाइप कर दिया तो वो भी एक मिस्टेक की तरह काउंट होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बोला है पांचवें नंबर पॉइंट में कि आप सभी का पैराग्राफिक एरर, पैराग्राफिक एरर क्या है, half mistake shall be treated for each irrational para, यानी कि आप सभी को जो पैरा है वो सही से आपने नहीं किया। Where the space given before the starting of the paragraph is not uniform, यानी कि आपने टैब की का इस्तेमाल नहीं किया, यानी पैराग्राफ चेंज करते हैं तो एक टैब की का इस्तेमाल करते हैं ताकि एक स्पेस आता है, यूनिफॉर्म स्पेस आता है। अगर आप उसका इस्तेमाल नहीं करते हो तो आप सभी का क्या है, एक हाफ मिस्टेक की तरह काउंट किया जाता है। टैब की गलती में आप सभी का क्या होगा, हाफ मिस्टेक का। यानी कि हाफ मिस्टेक को आप इस तरह समझ लो कि आपने कोई वर्ड गलत नहीं किया है, बस उसकी फॉर्मेटिंग में कहीं गलती कर दी है, आपने वर्ड में कोई गलती नहीं की। और फुल मिस्टेक का मतलब क्या है कि आपने पूरा पूरा ही वर्ड जो है वो गलत लिख दिया है, ठीक है। तो ये हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक को आप समझ गए होंगे आप, ठीक है। तो मुझे तो नहीं लगता कि आपके अंदर कोई डाउट होगा, ठीक है। अब हम चलते हैं मेन चीज पे अपने। अगर आप आपको दिख रही होगी मेरे भाई, आप सभी को एक चेकलिस्ट दिख रही होगी, ये आप अगर आप देखेंगे तो ये 2019 की है, ठीक है। यहां पर देख सकते हैं मेरे भाई, ये 2019 का लिखा हुआ है, ठीक है।
2019, ठीक है मेरे भाई। अब देखो ये बच्चे, किसी बच्चे ने मुझे भेजा है, ठीक है, ये पूरी सीट है जिसको आप सभी को फील करना है, जिसको आप सभी को फील करना है, ये मैं आप सभी को Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। यहां पर लिखा हुआ है चेकलिस्ट कम इवॉल्यूशन सीट, यानी यही वो सीट है जो आपकी रिकॉर्ड में जाएगी, जहां से एक तरह समझ लो ये आपका रिजल्ट है, ये आपका रिजल्ट है जो आप सभी को दिखाया जाएगा, या फिर अभी दिखाया जाएगा या फाइनल रिजल्ट आने पर दिखाया जाएगा। कहीं कहीं पर दिखा दिया जा रहा है, कहीं कहीं बता दिया जा रहा है, कहीं कहीं नहीं बताया जा रहा है, ठीक है मेरे भाई। तो यह आप सभी की एक तरह का रिजल्ट है जो मैं आप सभी को शो कर रहा हूँ, ठीक है। अब रिजल्ट में जाएंगे तो पहले नंबर पॉइंट में यहाँ पर लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं, लिखा है checklist to be filled by skill test board. जहां पर आप सभी का रोल नंबर भरा जाएगा, नाम भरा जाएगा और आपका मीडियम भरा जाएगा, यानी कि आप हिंदी टाइपिंग करते हो कि इंग्लिश टाइपिंग करते हो, you have to fill it here, ठीक है, यहाँ पर आप सभी को भरना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप जाओगे नीचे तो यहाँ पर लिखा जाएगा फिर नंबर ऑफ टाइप पेजेस, आपने कितने पेज टाइप किए हैं आप सभी को वो यहाँ पर लिखा जाएगा। उसके बाद लिखा है total pages including this sheet, यानी कि इस सीट को मिलाकर कितने पेज हैं वो आप सभी को लिखा जाएगा, ठीक है। ये सारी चीजें हो गई। अब देखिए, अब जो है वो मेन चीज अब आपको समझने की जरूरत है। मैं कह रहा हूं कि कमेंट, कमेंट करना रोक देना, कमेंट पे ध्यान बिल्कुल मत देना, अभी सीधी ध्यान किस पे देने, मेरी इस बातों पे ध्यान देना, क्योंकि अगर आपने यहाँ मिस आउट किया तो आप समझ नहीं पाओगे कि, कि CISF में हो क्या रहा है, CISF की इवॉल्यूशन होती कैसी है। आपको मैंने फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक के बारे में बता दिया पहले ही, ताकि आपको आप समझने में दिक्कत ना हो। अगर आप यहां पर देखेंगे लिखा हुआ है evaluation sheet to be filled by evaluator, यानी कि इवॉल्यूशन करने का मतलब क्या है, जो बच्चे ने टाइप किया है उसको अब हम चेक करेंगे कि उसमें कितनी मिस्टेक है, कितना उसने टाइप किया और किस तरह से उसकी नेट स्पीड ग्रॉस स्पीड निकल के आती है। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बोल रहा है ग्रॉस वर्ड टाइप, यानी कि उसने कितने वर्ड टाइप किए। अब ये बताइए ये कैसे निकलेगा, ये निकलेगा मेरे भाई कैसे, जितना भी आपने स्ट्रोक टाइप किया होगा उसमें पांच से भाग दे देना। जैसे मिनिमम जो आप सभी के स्ट्रोक होते हैं वो कितने होते हैं मेरे भाई, 1750 आप सभी के स्ट्रोक टाइप करने हैं। इसमें अगर आप पांच से भाग देंगे तो पांच से काटेंगे तो पांच ते पंद्रह और पांच पचे पच्चीस, यानी कि 350 वर्ड आ जाएंगे, आप पास हो जाओगे इंग्लिश के। और हिंदी के 1500 स्ट्रोक होते हैं। तो जितने भी स्ट्रोक आपके रहेंगे उसमें पांच से वो भाग दे देंगे और आपके कितने निकल जाएंगे, ग्रॉस वर्ड टाइप निकल जाएंगे, ठीक है। तो यहां पर अगर ग्रॉस वर्ड टाइप की बात करें तो अगर मैं मान लीजिए आप सभी से कहता हूं कि उस बच्चे ने 400 वर्ड टाइप किए हैं, ठीक है, 400 वर्ड उसने टाइप कर दिए हैं। अब उसके बाद यहां तो होने के बाद जितना भी स्ट्रोक आपने टाइप किया होगा उसमें पांच से भाग दे देंगे। उसके बाद हम आगे चलेंगे। अब आगे चलने के बाद देखेंगे क्या हमारा मेन फोकस आएगा, मिस्टेक पे आएगा कि हमने मिस्टेक कितनी कर दी है।
अब मिस्टेक में यहाँ पर दो तरह की मिस्टेक आपको मैंने पहले ही बता दी थी। एक बताई थी आप सभी को फुल मिस्टेक, एक बताई थी आप सभी को हाफ मिस्टेक। अब फुल मिस्टेक में वही है जहां पर आपने पूरा पूरा अक्षर गलत कर दिया है, और हाफ मिस्टेक में मतलब है जहां पर आपने पंक्चुएशन में गलती की है, पैराग्राफ चेंज करने में टैब की गलती कर दी है, ठीक है, उस तरह की छोटी मोटी गलती की है, कैपिटलाइजेशन की गलती की है, जहां पर कैपिटल होना चाहिए था वहां स्मॉल कर दिया, स्मॉल में कैपिटल कर दिया, वाइस वर्सा हो गया, वो सारी चीजें। जैसे मान लीजिए फुल मिस्टेक में मैं कहता हूं आप सभी से कि आपकी फुल मिस्टेक निकल के आती है, मान लीजिए चार आपने फुल मिस्टेक कर दी, और हाफ मिस्टेक मान लीजिए आपने कर दी है, ये आपने कर दी है हाफ मिस्टेक में मैं बोलता हूं कि दो हाफ मिस्टेक कर दी है, चार फुल मिस्टेक कर दी है, चार आपने अक्षर गलत लिख दिए, और हाफ में आप सभी के दो है, कहीं पर आपने कैपिटल नहीं किया, कहीं पर आपने फुल स्टॉप नहीं लगाया, तो ये आपकी हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक हो गई, ठीक है। अब उसके बाद हम यहाँ पर करेंगे क्या, यहाँ पर इसका टोटल निकालेंगे। टोटल कैसे निकालेंगे, यहाँ पर हम टोटल निकालेंगे जो हाफ फुल मिस्टेक है, फुल मिस्टेक को तो पूरा फुल लिखेंगे, और जो हाफ मिस्टेक है उसमें हम दो से भाग दे देंगे, यानी कि दो भागे दो कर देंगे। यहाँ पर देखेंगे लिखा हुआ है A plus B by two, यानी कि ए आप सभी का ये हो गया और ये आप सभी का बी हो गया, आप समझते जाना। और यहाँ पर पहला नंबर देखेंगे तो पहला नंबर ये लिखा हुआ है, ठीक है, और सी मतलब है कि सी नंबर पॉइंट हम निकाल रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ए की वैल्यू हमारी चार दी हुई है, बी की वैल्यू हमारी दो दी है। अब बी में अगर हम दो से भाग देंगे, दो से दो कट जाएगा, अब बोलोगे चार प्लस एक, यानी कि टोटल आप सभी के पांच वर्ड है वो माइनस किए जाएंगे अभी इसमें से। अभी देखो अभी इतने नहीं किए जाएंगे, अब उसके बाद देखा जाएगा कि नेट वर्ड जो है वो कितने टाइप किए गए। अब इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम जो पहले चार सौ वर्ड टाइप किए हुए हैं उसको लिखेंगे, माइनस करेंगे इसमें से, और जितना भी हमारे यहाँ पर निकल के आया है सी की वैल्यू, सी की वैल्यू हमारी कितनी निकल गई, पांच निकल गए। अब सी का चार गुना, सी का चार गुना यानी कि पांच का चार गुना, यहाँ पांच है हमारे सी की वैल्यू, इसका चार गुना हम इसमें से घटा देंगे, यानी कि चार सौ में से माइनस पांच सौ बीस, बीस घटा देंगे तो हमारा तीन सौ अस्सी निकल के आएगा, और यही हमारा क्या निकल के आएगा, स्पीड। अब यहाँ पर ये हमारा तीन सौ अस्सी वर्ड हमारा निकल के आ गया। अब तीन सौ अस्सी में हम क्या करेंगे, एट द एंड हम दस से भाग दे देंगे, क्योंकि दस मिनट की हमारी typing है, तो दस से अगर हम भाग दे देंगे तो हमारा कट पीट के कितने की स्पीड आ जाएगी, आप बोलोगे थर्टी एट की स्पीड आ जाएगी। यही हमारा थर्टी एट वर्ड पर मिनट हमारी स्पीड निकल के आएगी, ठीक है मेरे भाई, आप सभी समझ गए होंगे। सबसे पहले हमें ग्रॉस वर्ड निकालना पड़ेगा। ग्रॉस वर्ड निकालने के लिए हमारा जो भी स्टॉक रहेगा, जितने भी स्टॉक रहेंगे उसमें हम पांच से भाग दे देंगे मेरे भाई, ठीक है। अभी आप समझना, वीडियो भी एंड नहीं हुई, वीडियो में बहुत कुछ बाकी है। तो सत्रह सौ पचास जितने भी आपके स्टॉक रहेंगे उस स्टॉक में हम पांच से भाग दे देंगे। मान लीजिए आपने दो हजार स्ट्रोक मार दिए, अब पांच से भाग दोगे तो आपके कितने वर्ड निकल के आएंगे, चार सौ वर्ड निकल के आएंगे। चार सौ वर्ड आपने यहाँ लिखे। उसके बाद फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक को अगर आप देखोगे तो फुल मिस्टेक मान लीजिए आपने चार की, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितनी मिस्टेक करते हो। आपने फुल मिस्टेक चार की और हाफ मिस्टेक आपने दो की, तो चार तो आप रख के लिखी जाएगी और हाफ मिस्टेक को हम आधा कर देंगे, यानी कि चार प्लस दो बटे में दो, यानी कि दो बटे में दो, यानी कि एक हो जाएगा चार प्लस एक, यानी कि पांच मिस्टेक हमारी हो जाएगी टोटल पांच मिस्टेक हो जाएगी। अब पांच में हम चार से गुणा करके इस ग्रॉस स्पीड में, ग्रॉस जो वर्ड थे उसमें से हम घटा देंगे, यानी कि चार सौ हमारा जो टोटल टाइप वर्ड था उसमें से हम ये जो हमारी जो मिस्टेक निकल गया है उसका चार गुना जो है हम घटा देंगे। तो चार सौ में से बीस घटा दिए तो हमारा तीन सौ अस्सी बचा। अब तीन सौ अस्सी में अगर हम दस से भाग दे देते हैं तो हमारा अड़तीस निकल के आता है और अड़तीस हमारी क्या हो जाएगी, स्पीड निकल के आएगी, ठीक है। अगर आप यहां पर देखोगे पूरे जो मैंने आप सभी को बोला था कि हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी चाहिए, अब यहां से आपको समझ में आ गई होगी, क्योंकि यहीं पर कहीं पर भी ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि कितने परसेंट मिस्टेक माफ कर दी जा रही है। कहीं पर ऐसा लिखा हुआ है कि कहीं पर ऐसा लिखा होगा कि it it would be ignore, ये इग्नोर कर दी जाएगी, ऐसा कुछ लिखा हुआ है। इग्नोर करने वाला कहीं पर सिस्टम नहीं लिखा हुआ है। बीएसएफ में साफ साफ लिखा हुआ था कि वहां पर वो इतने परसेंट की मिस्टेक इग्नोर करेंगे, ना ही नोटिफिकेशन में लिखा है। आप CISF की अब कैलकुलेट करने का आप तरीका समझ चुके होंगे यहां पर आप सभी के, ठीक है। उसके बाद इतना करने के बाद आपकी नेट स्पीड निकल के चली आएगी थर्टी एट, जो कि यहां पर लिख जाएगी थर्टी एट वर्ड पर मिनट, या फिर यहां पर लिख जाएगी नेट टाइप स्पीड यहां पर thirty eight word पर मिनट। रिमार्क में कुछ रिमार्क लिखना होगा तो रिमार्क लिख दिया जाएगा अगर मान लीजिए कोई प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो ये typing का पूरा पूरा इवॉल्यूशन था, typing को कैसे कैलकुलेट करते हैं ये। तो यहां पर आपसे मैं ये कहूंगा कि आप मिस्टेक कम से कम करो, क्योंकि जितनी आप मिस्टेक करोगे उसका चार गुना आपकी ग्रॉस स्पीड में से घटा दिया जाएगा। आप देख लो यहाँ फुल मिस्टेक चार थी तो चार का सीधा सीधा देखोगे तो चार गुना और हाफ मिस्टेक का दो, तो चार एक पांच, पांच का चार गुना घटा दिया गया मेरे भाई। ये आप सभी के लिए बहुत खतरनाक हो सकता है। वैसे देखा जाए तो उतना ज़्यादा भी खतरनाक नहीं है। अगर हम ये भी मान लेते हैं, चलो हम ये भी मानते हैं आपने चार सौ की स्पीड आई थी, अगर मैं दस मिस्टेक भी कर दूं या बीस मिस्टेक भी कर दूं तो बीस मिस्टेक ये होगी। अब बीस का जब मैं पाँच करूंगा तो आप सभी कितना हो जाएगा, बीस दूना सौ, यानी कि आप सभी का तीन सौ हो जाएगा। और तीन सौ में अगर हम घटाएंगे तो तीन सौ में हमारी स्पीड तीस की आ जाएगी। तो आप सभी जितना अधिक इस मिस्टेक करोगे आपके फेल होने के चांसेस उतने ज़्यादा हो जाएंगे आप सभी के, ठीक है। तो अपनी स्पीड को अभी से ही अपने एक्यूरेट देखो, जो सारा क्राइटेरिया है मैंने पूरा पूरा ओरिजिनल डेटा आप सभी को बताया है, कहीं से कोई भी चीज़ फेक नहीं है, कहीं से कोई चीज़ बनावटी नहीं है, सारी चीज़ें आप सभी की रियल इन द पेपर है, ठीक है, ब्लैक एंड वाइट पेपर में है आप सभी के, मैंने पूरा आप सभी को दिखा दिया है। अब आपकी जिम्मेदारी है कि आप किस तरह से इसको देखते हो। आपको घबराने की जरूरत नहीं है, मैंने typing की वीडियो बना के दे दी है, आप उस तरह से typing को फॉलो करो। साथ ही साथ इसको भी थोड़ा सा आप देखना, मैं इसको Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा, आप अपनी आंखें से आंखों से खुद देखना और खुद समझना और खुद दिमाग लगाना, क्योंकि आप भी तो एक बुद्धिजीवी हो, आपके अंदर भी तो एक इंटेलिजेंट है ना, तो उस इंटेलिजेंट का इस्तेमाल करना और बताना क्या ये गलत है। और मुझे तो लगता है कि बिल्कुल गलत है, क्योंकि typing में एक्यूरेसी इतनी ज़्यादा क्यों मांगी जा रही है कि आप चार गुना वर्ड, चार जितने टाइप है उसका चार गुना घटा दे रहे हो। कहीं पर भी कोई ऐसा पैरा में लिखा नहीं हुआ है कि जहां पर आप सभी की typing की इग्नोर की जा रही है। आप typing कैसी ले रहे हो मेरे भाई, बहुत खतरनाक typing मुझे कह रहे हैं, कहने का मतलब है यार। अभी तो मैं बोलूं कि 19 में केवल तीन कैसे पास हो रहे हैं, बाकी फेल कैसे हो रहे हैं, इसी वजह से फेल हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर खतरनाक typing यार, खतरनाक typing यार, जहाँ गलती तो होनी है, अगर गलती अगर हो गई ज़्यादा तो आप तो गए, फिर आपकी typing तो खराब हो गई पूरी। तो आपको थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है, आपको डरने की नहीं है, आपको सावधान होने की जरूरत है। डरना और सावधान होना both are different different thing यार, दोनों में बहुत अंतर है। तो आप सभी समझ लो कि आपको डरना नहीं है, आपको सावधान होना। मैं आपको सावधान होने के लिए वीडियो बना रहा हूँ, ना कि डराने के लिए बना रहा हूँ। आप सभी समझ लो मेरे भाई, आप सभी से हाथ जोड़ के निवेदन है, थोड़ा typing पे फोकस कर लो। नब्बे नंबर भी लेके आए होगे तो कोई फायदा नहीं निकलेगा अगर आप इसमें फेल हो जाते हो, ठीक है। तो ये सारा मैटर जो है मैं आप सबको Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा, आप खुद से एनालिसिस करना, रात को बारह बजे तक देखना या रात को तेरह बजे तक देखना, आपकी मर्जी रहेगी। बाकी मेरा काम हो गया, मैंने जो मुझे जो बताना था मैंने आपको बता दिया। चलिए फिर अभी के लिए चलिए, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब तो आपने कर ही रखा होगा। Thank you so much.